उत्तराखंड वन विभाग महीनों से किए जा रहे दावों को ठुकराता रहा है कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान में एक नई बाघ सफारी के लिए हजारों पेड़ काट दिए गए। विभाग की एक ताज़ा रिपोर्ट में कहा गया है कि उत्तराखंड सरकार के वन विभाग ने 16.21 हेक्टेयर के इलाके में 6,903 पेड़ कटवा दिए। केंद्रीय वन सर्वेक्षण विभाग ने इसकी पुष्टि की है। नमस्कार, मेरा नाम काजल है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Equality News. और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर ले। वैसे पहाड़ों में होटल कारोबारियों द्वारा लगातार नियमों की धज्जियां उड़ाने की खबरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। लगातार माफियाओं के द्वारा पहाड़ के जंगलों को निपटाया जा रहा है और संबंधित विभाग देखकर भी अनदेखा कर रहा है। इसे साफ लगता है कि विभागीय अधिकारियों की जेब माफिया पहले ही गर्म कर दे रहे हैं। लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के Dream Project के लिए हजारों की संख्या में पेड़ काटे जाना व्यापारीकरण को बढ़ावा दे रहा है, क्योंकि 6000 पेड़ काटे जाने के पीछे का कारण पखरो नाम की नई सफारी को कॉर्बेट बाघ रिजर्व के कालागढ़ इलाके में बनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री ने ही इस इलाके में नई सफारी शुरू करने का सुझाव दिया था। विभाग ने केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय से ये कहकर नई सफारी के लिए अनुमति ली थी कि उसके लिए सिर्फ एक पेड़ काटे जाएंगे, लेकिन वन सर्वेक्षण विभाग ने सैटेलाइट से प्राप्त चित्रों और फील्ड ट्रिप के जरिए पता लगाया है कि अनुमान है कि एक की जगह 6903 पेड़ काट दिए गए हैं। बता दें कि अगस्त 2021 में एक्टिविस्ट और सुप्रीम कोर्ट में अधिवक्ता गौरव बंसल ने दिल्ली हाई कोर्ट में एक अपील दायर की, जिसमें उन्होंने दावा किया है कि सफारी के लिए कॉर्बेट में 10,000 पेड़ काटे गए हैं। अदालत ने जब राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए को इस मामले की जांच करने के लिए कहा, तब प्राधिकरण ने एक जांच समिति बनाई। समिति ने इलाके का दौरा किया और अक्टूबर 2021 में ही अपनी रिपोर्ट सौंप दी। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि समिति ने हजारों पेड़ों को काटे जाने के दावों को सही ठहराया है और उत्तराखंड वन विभाग के अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की अनुशंसा भी की। हालांकि उत्तराखंड वन विभाग महीनों से किए जा रहे दावों को ठुकराता रहा है कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान में एक नई बाघ सफारी के लिए हजारों पेड़ काट दिए गए। अब केंद्रीय वन सर्वेक्षण विभाग ने 6000 पेड़ काटे जाने के इन दावों की पुष्टि करते हुए मोदी जी के Dream Project की आड़ में हो रहे बाजारीकरण का खुलासा किया है। अब आखिर आपके इस विषय पर क्या राय है, हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News। खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।